नमस्कार, आदाब, मैं सुशील। The field में आज हम बात करेंगे कि क्या प्रधानमंत्री का दफ्तर अडानी की कंपनी चला रहा है या अडानी की कंपनी प्रधानमंत्री के दफ्तर को चला रही है। आखिर ऐसा क्यों कह रहे हैं? उसके पीछे वजह है कि प्रधानमंत्री का दफ्तर न सुप्रीम कोर्ट को बता पा रहा है, न दिल्ली के हाई कोर्ट को बता पा रहा है कि हम एक ऐसा ट्रस्ट चला रहे हैं जिसकी जानकारी हम किसी को नहीं दे सकते। उसमें कौन पैसा डाल रहा है, कौन नहीं डाल रहा है, उसके बारे में हम कोई जानकारी नहीं दे सकते। आपको पता ही है, हम और आप अगर ट्रस्ट चलाते हैं, सोसाइटी चलाते हैं, कुछ भी चलाते हैं, तो उसकी जानकारी हर साल देनी पड़ती है। लेकिन प्रधानमंत्री का दफ्तर सुप्रीम कोर्ट में जाके कहता है कि मैं कोई जानकारी साझा नहीं करूँगा। और आज जब हम हम बात कर रहे हैं प्रधानमंत्री के दफ्तर में चलने वाली इस कंपनी में 31 मार्च 2022 तक प्रधानमंत्री दफ्तर के अंदर जो एक कंपनी चल रही है, इसमें साढ़े पाँच हज़ार करोड़ रुपया जमा है और हर दिन इसमें कोई ना कोई जमा करता है। आपको याद होगा कि कोविड 2020 में आया था, पूरे मुल्क में लॉकडाउन लगा था और 29 मार्च को प्रधानमंत्री देश के लोगों को कहते हैं कि हमने पीएम cares fund बनाया है और आप उसमें डोनेशन दीजिए। और महज चार दिन के बाद adani group 100 करोड़ रुपए का डोनेशन देता है, टाटा 1500 करोड़ रुपए का डोनेशन देता है, अंबानी 500 करोड़ रुपए का डोनेशन देते हैं। मतलब देश के 15 उद्योगपति उसमें पैसा डालते हैं और कंपनी 2020-21 में लगभग दस हजार करोड़ रुपया उसमें जमा हो जाता है। कुछ पैसे वेंटिलेटर में लगाए जाते हैं, कुछ कोविड के वैक्सीन के नाम पे डोनेट किए जाते हैं। फिर 2021-22 में जो प्रधानमंत्री पीएम cares fund की वेबसाइट पे जो जानकारी उपलब्ध है, उस जानकारी में बताया है, गया है कि 31 मार्च 2022 तक pm cares fund में बैलेंस सवा पाँच हजार करोड़ रुपए का है। जब प्रधानमंत्री का कार्यालय संविधान के अंदर आता है, संविधान के तहत काम करता है, जब 2020 में सुप्रीम कोर्ट में यह मामला पहुंचा, कुछ लोग लेकर गए याचिका लगाए कि आखिर इसमें पैसा दे कौन रहा है, इसकी जानकारी हमें उपलब्ध कराई जाए। आखिर जो पेपर बना है वो मकसद क्या है इसका, इसकी जानकारी दी जाए, पेपर उपलब्ध कराया जाए, दस्तावेज उपलब्ध कराया जाए। आपको पता ही है कि हमारे और आपकी जो सोसाइटी बनती है, ट्रस्ट बनते हैं, उसमें पैसे कहीं से आते हैं, हमें सरकार को जानकारी देनी होती है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को जानकारी देनी होती है, ईडी को जानकारी देनी होती है कि मनी लॉन्ड्रिंग तो नहीं हो रहा है। 1991 के बाद खुली अर्थव्यवस्था हमने जो अपनाई, उसमें आवारा पूंजी इस कदर हमारे सिस्टम में आया कि जिस सिस्टम को ये जिम्मेदारी दी गई थी, एजेंसियों को जिम्मेदारी दी गई दी गई थी, सरकार को जिम्मेदारी दी गई थी कि जो पैसे आएंगे उसकी आप जांच पड़ताल करेंगे। लेकिन हुआ क्या, भ्रष्टाचार की जांच करने के लिए सिस्टम था हमारी सरकार के पास, और उसी सिस्टम के जरिए आज भी भ्रष्टाचार की बात की जाती है। बहुत लोगों को ईडी के दफ्तर में बुलाया जाता है, इनकम टैक्स के ऑफिस में बुलाया जाता है। लेकिन दरअसल इस सरकार ने क्या किया, भ्रष्टाचार को ही सिस्टम बना दिया। सिस्टम बना था भ्रष्टाचार को चेक करने के लिए, जांच, भ्रष्टाचार की जांच करने के लिए, लेकिन सरकार ने क्या किया, भ्रष्टाचार को ही सिस्टम बना दिया। वो कैसे? जब सुप्रीम कोर्ट में मामला जाता है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू के ज़माने से जब वो प्रधानमंत्री थे तो prime minister national relief fund बना था। मतलब आपात जब भी स्थिति हो, प्राकृतिक आपदा जब हो, तो उसमें अगर किसी राज्य को ज़रूरत हो पैसे की, तो प्रधानमंत्री आपदा कोष से आप पैसे उस राज्य को दे सकते हैं, उस आपदा में मदद पहुंचा सकते हैं। प्रधानमंत्री गुजरात से आते हैं और कच्छ में जिस तरह से भूकंप आया था तो उसी आपदा राहत कोष से मदद पहुंचाई गई थी। लेकिन ये एक नया जो स्ट्रक्चर बना प्राइम मिनिस्टर केयर फंड, उसका काम क्या है, उसमें कौन लोग पैसा डालते हैं, किसी को कोई खबर नहीं है। आप सूचना का अधिकार का इस्तेमाल करके प्रधानमंत्री आपदा कोष के बारे में आप जानकारी हासिल कर सकते हैं कि कहाँ से पैसा आया, किस मद में गया पैसा। लेकिन सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में 2020 में हलफनामा देकर कहा कि मैं यह बिल्कुल प्राइवेट है, इस पर न केंद्र सरकार का नियंत्रण है और न राज्य सरकार का। और आपको मैं बताता चलूं कि इस पीएम cares fund जो मैं कह रहा हूं एक कंपनी है, ये कोई सरकार की संस्था नहीं है। सरकार एक कंपनी को ऑपरेट कर रही है और वो सीक्रेट कंपनी है।
वो सीक्रेट कंपनी इस मामले में है कि उसमें आप जाएँगे तो पाएँगे ही नहीं कि किसने कितना पैसा दिया। और सबसे बड़ी बात है कि आप उसकी लिस्ट देखेंगे तो सबसे ज़्यादा पैसा विदेशों से आया है, चार हज़ार करोड़ रुपए। हमेशा आप एक उसमें तीन साल का आंकड़ा हमने नोटिस किया कि चार हज़ार करोड़ रुपया हम हर साल प्रधानमंत्री केयर फंड में डाले गए। कौन डाल रहा है प्रधानमंत्री केयर फंड में विदेशों से पैसा? क्या ये मनी लॉन्ड्रिंग नहीं है? क्या कंपनियाँ इसको नहीं संचालित कर रही हैं? इसको संचालित करने वाले लोग कौन हैं? इसमें चार मेंबर हैं। प्रधानमंत्री खुद इसके अध्यक्ष हैं पीएम cares fund के। होम मिनिस्टर इसके सदस्य हैं, गृह मंत्री खुद इसके सदस्य हैं, वित्त मंत्री इसके सदस्य हैं, रक्षा मंत्री इसके सदस्य हैं। और सरकार के जो अधिकारी प्रधानमंत्री दफ्तर में काम करते हैं, इस पूरे पीएम cares fund को संचालित करते हैं। और प्रधानमंत्री का कार्यालय क्या कोर्ट में जानकारी दे रहा है कि इसकी कोई जानकारी हम पब्लिक से साझा नहीं करेंगे। 2020 में जब सुप्रीम कोर्ट में जानकारी दी गई, सुप्रीम कोर्ट के उस वक्त के जो की जो बेंच बनी जस्टिस अशोक भूषण की अध्यक्षता में फैसला हुआ कि बिल्कुल प्रधानमंत्री कार्यालय ठीक कह रहा है। मांग की गई थी कि इस पैसे को प्रधानमंत्री आपदा कोष में ट्रांसफ़र किया जाए। वो तो पहले से बना है, वो संवैधानिक संस्था है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अशोक भूषण की खंडपीठ ने कहा कि नहीं नहीं, बिल्कुल प्रधानमंत्री का कार्यालय जो कह रहा है, सरकार जो कह रही है वो सही है। और जब ये जस्टिस अशोक भूषण रिटायर किए 2021 जुलाई में, तो अक्टूबर में इनकी नियुक्ति हो जाती है। भारत सरकार जस्टिस अशोक भूषण की नियुक्ति national company law appellate tribunal N S N C L T के तौर पर 30 अक्टूबर 2021 को कर देती है। मतलब जो जज इनके फेवर में फैसला सुना रहा है, उसको ये रिटायर करने के दो महीने के बाद फिर से ट्रिब्यूनल का अध्यक्ष बना दे रहे हैं। आपको मैं बताऊँ कि सरकार ने कहा कि इसमें बजट से कोई पैसा नहीं डाला जाता अलग से, इसलिए हम कोई जानकारी नहीं, इसमें लोग डालते हैं, सरकार की कोई एजेंसी इसमें पैसा नहीं डालती है। सरकार की अड़तीस सरकारी जो विभाग हैं अड़तीस, थर्टी एट सरकारी जो विभाग है, सार्वजनिक उपक्रम है, जिसमें हमारा और आपका पैसा लगा है, वो अड़तीस विभागों ने लगभग दो हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा पीएम cares fund में जमा किया और सरकार के लिए हम जानकारी नहीं देंगे। केंद्र सरकार ने अभी दिल्ली हाई कोर्ट में इकतीस जनवरी 2023 को फिर से सुनवाई इस पर शुरू हुई। कुछ लोग पहुँचे कि भारत सरकार अशोक चक्र का इस्तेमाल कर रही है, अपने दफ्तर का इस्तेमाल कर रही है, सरकारी अधिकारी का नाम इस पीएम pm cares fund को संचालित करने में है। वेबसाइट जो है वो गवर्नमेंट डॉट इन से लॉन्च है, एस्टेब्लिश है। तो ये सरकारी नहीं है तो क्या है फिर? सरकार ने दिल्ली हाई कोर्ट में बोला, ट्रस्ट के कामकाज में किसी भी तरह से केंद्र सरकार या किसी भी राज्य सरकार का प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कोई नियंत्रण नहीं है। प्रधानमंत्री अध्यक्ष हैं, गृह मंत्री मेंबर हैं, सदस्य हैं इस ट्रस्ट के, वित्त मंत्री इस ट्रस्ट के सदस्य हैं, रक्षा मंत्री इस ट्रस्ट के सदस्य हैं। तो सरकार का नियंत्रण नहीं है तो क्या है? क्या वित्त मंत्री विदेश से आए हैं? प्रधानमंत्री विदेश के हैं? इसी संविधान के जरिए तो आए हैं और इसी सं, और इसी सरकार के अंदर यह चल रहा है। तो हम क्यों न कहें कि ये अडानी की कंपनी पैसा विदेशों से आ रहा है। अभी hindenburg ने क्या बताया? hindenburg ने बताया कि अडानी की कंपनी मॉरिशस के रास्ते शेयर को खरीदती फरोख्ती है, खरीद फरोख्त करती है, खुद ही खरीदती है, खुद ही बेचती है और फिर सरकार के पास जाके कहती है कि हमारा बिजनेस बढ़ रहा है और सरकार कहती है ठीक है बैंकों से इनको लोन दे दो। यही तो पूरा खेल है ना। hindenburg ने यही एक लाइन में समझाया है। और ये जानकारी मतलब hindenburg ने कहा कि सच, सच को गुमराह किया गया है अडानी की कम, प्रधानमंत्री का कार्यालय भी तो गुमराह कर रहा है। अगर आप पारदर्शिता बरतते हैं, अकाउंटेबिलिटी बरतते हैं, इसमें अगर सरकारी उपक्रम के पैसे लगे हैं तो आप क्यों नहीं जानकारी दे रहे हैं? सूचना का अधिकार इस पे लागू क्यों नहीं होता है? आप जब इसके अध्यक्ष हैं तो आप सरकार के हिस्से नहीं है क्या? जो आप कह रहे हैं कि केंद्र सरकार या राज्य सरकार का प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष नियंत्रण इस पर नहीं है। क्या वित्त मंत्री देश के वित्त मंत्री नहीं है? अडानी के वित्त मंत्री हैं। अडानी ने नियुक्त किया है, कंपनियों ने नियुक्त किया है। जो दिल्ली हाई कोर्ट में याचिकाकर्ता की तरफ से वकील पेश हुए श्याम दीवान, वरिष्ठ अधिवक्ता श्याम दीवान पेश हुए। उन्होंने कहा, उपराष्ट्रपति जैसे सरकार के उच्च पदाधिकारियों ने राज्यसभा सदस्यों से दान करने का अनुरोध किया था। उन्होंने कहा था, ये सभी उच्च पदाधिकारी बहुत जिम्मेदार लोग हैं। तो पीएम cares fund को सरकारी कोष के रूप में पेश किया गया है। इसमें आरटीआई कार्यकर्ता कंडुकुड़ी श्री हर्ष कहते हैं कि पीएम कर cares fund public authority नहीं है तो क्या है? लाखों लोगों ने यह सोचकर इस फंड में जमा नहीं किया है पैसा कि ये प्राइवेट ट्रस्ट है और प्रधानमंत्री के नाम से इस फंड में पैसा जमा किया गया है। आपको हम बताएं, pm cares fund में बीजेपी के जितने सांसद हैं सबसे एक एक करोड़ रुपया इसमें दान देने के लिए कहा गया है, डोनेट करने के लिए कहा गया है। सांसद का अपना सांसद निधि होता है, उसमें से एक एक करोड़ रुपए आप pm cares fund में दीजिए, ये सभी सांसदों से कहा गया है। सरकार जो कंपनी चलाती है या सरकार के उद्योग धंधे जो चलते हैं, उन कंपनियों ने भी करोड़ों रुपया इसमें लगाया है। आईआईटी मद्रास, आईआईटी बॉम्बे जितने जैसे जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं, उन्होंने लगभग तीन करोड़ रुपए इस pm cares fund में डाले हैं और सरकार कहती है हम जानकारी नहीं देंगे। तो हम क्यों नहीं कहें कि प्रधानमंत्री के दफ्तर से अडानी की कंपनी चल रही है? लेकिन जब सरकार ही खुद ये संचालित कर रही है, सरकार के तीन तीन कैबिनेट मिनिस्टर और प्रधानमंत्री ने खुद इन तीनों कैबिनेट मिनिस्टर को चुना है इसके सदस्य के तौर पर, तो आखिर जानकारी देने में क्या दिक्कत है? कौन सी ऐसी बात है जो छुपाना चाहती है? तो है बात, बात क्या है? अगर आप कोई कंपनी खोलना चाहते हैं, अगर करप्शन करना चाहते हैं, बैंक से पैसा लेकर भागना चाहते हैं, कर्ज लेकर भागना चाहते हैं, आपके सरकारी विभाग में काम अटके हुए हैं, तो आप pm cares fund में पैसा डालिए। pm cares fund आपका नाम उजागर नहीं होने देगा। और जिस डिपार्टमेंट में आपका काम फंसा हुआ है उसमें अपने प्रपोजल के साथ pm cares fund का रसीद लगा दीजिए, आपका काम हो जाएगा। तभी तो हम कह रहे हैं कि सिस्टम इसलिए बनाया गया था कि भ्रष्टाचार की जांच करें, भ्रष्टाचार पर नकेल कसे। लेकिन जब भ्रष्टाचार ही सिस्टम बन जाएगा तो आप किस पे नकेल कसेंगे? तो क्या pm cares fund कंपनियों के लिए एक भ्रष्टाचार का रास्ता है? क्या आपको कुछ भी करना है, कोई भी गैर कानूनी काम करना है, कोयले का खनन करना है, बिजली का टेंडर लेना है, दवा सप्लाई करना है, आयुष्मान भारत के ठेके लेने हैं, कोई भी काम अगर आपको कराना है और केंद्र सरकार के पास वो फाइल फंसा हुआ है, तो आप pm cares fund में डोनेट कर दीजिए, कुछ पैसे दे दीजिए, सौ करोड़, दो सौ करोड़, पाँच सौ। आप देखिए अडानी साहब ने सौ करोड़ रुपए दिए। अडानी साहब दुनिया के सबसे अमीर आदमी की कोटि में पहुंच गए। और कभी आप अंबानी पे छापे पड़ते देखते हैं, कभी रतन टाटा पे छापा पड़ते देखते हैं, कभी किसी उद्योगपति पे जिन्होंने दान किया है, बिरला ग्रुप पे देखिए कोई छापा पड़ता है? क्योंकि pm cares fund में उसने पैसे दिए हैं। pm cares fund की वेबसाइट पे आप जाएंगे और पूरी वेबसाइट को पढ़ेंगे, उसमें अगर आप ये सवाल करते हैं कि अगर हमने pm cares fund में पैसे देते हैं तो क्या इनकम टैक्स लगेगा, तो कहें इनकम टैक्स से बचाव होगा, तो प्रधानमंत्री का यह pm cares fund का ये जो वेबसाइट है वो कहेगा बिल्कुल बचाव होगा, आपको एक रुपया इनकम टैक्स नहीं लगेगा। मतलब आप पाँच हज़ार करोड़ रुपया, ऐसे ही सवा पाँच हज़ार करोड़ रुपए की ये कंपनी नहीं है pm cares fund है। मतलब आप पैसा वहाँ दे दीजिए, आपका इनकम टैक्स खत्म, आपको कोई इनकम टैक्स नहीं लगेगा, आपके घर ईडी नहीं पहुंचेगी, आपके घर इनकम टैक्स नहीं पहुंचेगा, सीबीआई नहीं पहुंचेगा, कोर्ट आपके हक में फैसला देगा। बस आपको करना क्या है, pm cares fund में आप कुछ पैसे जमा कीजिए। ये है भ्रष्टाचार का एक नया सिस्टम। सिस्टम का भ्रष्टाचार नहीं, भ्रष्टाचार का सिस्टम है। तभी हम कह रहे हैं प्रधानमंत्री का के दफ्तर से अडानी की कंपनी चलती है, देश नहीं चलता है। बहुत बहुत शुक्रिया।